राधे राधे महराजी, मेरा प्रशने आप से ये है कि जो लोग कहते हैं कि जो पूजा ज्यादा करता है वो परिशान ज्यादा रहता है तो क्या भगवान को अच्छा लगता है उनके भगत परिशान हो ना ऐसा जिसने कहा है गलत कहते है क्योंकि महाराजी मेरे घर में सब खुश है चार साल से मेरी जो इस्तिती है बहुत ही खराब हो गई है तो हम ज़्यादा पूजा करते हैं तो सब लोग यही कहते हैं कि तुम ज़्यादा पूजा करती है उसी लिए परिशान हो पूजा मत किया करो कल योग में ऐसी कहने वाले लोग जादा है और बलकि जो भक्ति करता है भगवान को तो उसको और सम्मान करना चाहिए और लोगों के सामने उनको अच्छा दिखाना चाहिए यहां तो हम लोग जो भी करते हैं वो गलती होता है और उनकी पूजा तक आ जाती है बात की पूजा मत किया करो लोग ऐसा वहवार करने लगते कि तुम पूजा करते हैं इसलिए परिशान हो देखिए पूजा करना चाहिए आप करते रहें रही बात दुखों की संकटों की तो वो तो आते रहें रहें वो तो आपका जो करम दंड है किसी जनम का मिलेगा मुवाराची मेरा ये प्रश्ण है कि करम दंड उसी जनम में दें भगवान जिस जनम में हमने गर्ती किया हो समय नहीं होता ना भाई किसान आज खेत में भीज बुएगा तो आज ही कैसे हो जाएगी आप बताईए ऐसे तो लोग हसते हैं न उनका अपमान करते हैं कि ये पूजा पार्ट में रहती है देखो सुदामा पर भी लोग हसते थे सुदामा भी भीख मांगते थे इतने बड़े भक्त थे भगवान के भक्तों में थोड़ा सा इश्वर के घर दे रहे अंधेर नहीं है भगवान ने लोगों ने तो नर्जी महता पर भी हसी जब नानी बाई का मायरा का समय आ गया नहीं आए भगवान हस रहे थे लोग लेकिन विश्वास बनाए रखा तो आए ना भगवान द्रौपदी पर भी लोग हस रहे थे साड़ी उतर रही है पर विश्वास है लोगों का काम क्या है हसना आज से नहीं हस रहे हैं सत्योग में भी लोग हसते रहे त्रेता में भी हसे हैं, सीता पर क्या नहीं हसे लोग फिर क्या द्वापर में द्रौपदी पर नहीं हसे कि कल योग में आपके उपर और हमारी उपर नहीं हसेंगे हसेंगे, हसने वाले हर योग में पाए जाते हैं और ये लोग ठीक हैं अपनी जगह हम अपनी जगह सही रहें बस महराजी तो क्या भगवान को भी दुख होता होगा ना जो उन्हें चाहते हैं उनको इतनी तकलीफ हो रही अगर भगवान देखो ये बताईए कि आप एक्जाम दे रहे हैं उस समय आप प्रशन का उत्तर सही लिख रहे हैं या गलत लिख रहे हैं वहाँ बहुत सारे निरीक्षक लोग रहते हैं टीचर रहते हैं वो बच्चों को देखते हैं कि आप सही कर रहे हैं कि गलत पर वो रोकते नहीं, आप गलत लिख रहे हैं, तो भी आप लिख रहे हैं, वो रोकते नहीं, आप सही लिख रहे हैं, तो भी वो साब बासी नहीं देते, पीठनी थप थप आते कि वहाँ तुम ठीक कर रहे हैं, वो देखते हैं, अब आपकी कॉपी जमा होगी, पंदरतने ब परिणाम नहीं आया, क्या नरसी महता का परिणाम नहीं आया, क्या प्रहलाज जी के लिए खंबा से नहीं आया, भक्त को सब्र रखना चाहिए, भक्ती के राष्टे पर एक चीज है, चाहिए, सब्र, धैर ये, महराजी इतनी तकलीफ में सिफ़ा आपका भागवत सुनके शा पहली बात, आप गलत है, आपको यदि मान सम्मान चाहिए, किस का मान सम्मान, किस बात का मान सम्मान, कोई बात नहीं, मैं समाज में रहता हूँ, मैं आज तक चाहत रखा कि मेरा सम्मान किया जाए, सम्मान भीख मांगने से नहीं मिलता मेरी बहन, सम्मान के लाइक आप पूजा अलग विस है, सम्मान अलग विस है, पूजा आप करिए, पूजा शान्ती के लिए की जाते हैं, यह कहे कि आप पूजा ना करो, तो यह तकलीफ का बात हैं, कौन कहता है, मत सुनो ना ऐसी बात हैं, आप यह बताएए, जब तूफान चलता है, तो आप अपने घर के दरवाजे खोल के रखते हैं, कि बंद हैं, फिर जब उल्टी सीधी बाते आएं, तो कानों को बंद कर लिया करें, समाज की बातें सुनेंगे, परिसान होंगे, मत सुनो ना, समाज के बीच में कम रहो, लोगों की बीच में कम रहो, भगवान के आसपास, भगवान की भक्त इसलिए नहीं करना चाहिए कि भगवान हमें खुब सारा धन दे दें, खुब दौलत दे दें, भगवान की भक्ति दौलत के लिए मीरा वाई तो अल्रेडी दौलत वाले बाप की बेटी थी और दौलत वाले पती की पतनी थी, लेकन सब दौलत छोड़के उसने पायो जी मैं निराम रतन धन पायो उसने तो भगवान को ही अपनी दौलत बना ली थी, तो आपको भी इश्वर को ऐसे नहीं देखना कि प्रभू आप हमारा काम कर दो, पडोसी ताने मार रहे हैं, पैसे नहीं हमारे गरगरीवी चल रहे हैं, यह चल रहा है, यह तो भिकमंगों वाली बात हो गई, है ना, भगवान से प्रेम कीजिए कि प्रभू आप ही हमारा धन है, दुनिया का काम है कहना, आप भगवान को धन, मीरा वाई ने सब छोड़ दिया, और धन किसको माना, भगवान को, भक्तों के लक्षण यह नहीं है कि वो सम्मान चाहे, मुझे कोई सम्मान चाहिए, आप हमारी तरफ अच्छी बात हैं फेक हैं या बूरी बात हैं, हम दोनों को एक्सेप्ट करते हैं, भगवान ने भी सौ गाली यह सुनी से शुपाल की, तो आपका लक्ष गलत है, आपको चाहत सम्मान की है, पैसों की है भगवान से, यह दोनों खतम कर दीजिए और भगवान से कुछ न मांग कर, भगवान को मांग लिया जाए, तो भगवान सब कुछ दे देंगे, आपकी मैं हूँ, आप मेरे हैं बात खतम, फिर क्या चाहिए, इतने साल से यहां बिंदवन आना चाह रहे थी गुरुजी, आज सब कुछ मेरे पास नहीं है, लेकिन कन नहीं है, ने अपने द्वार पे मुझे बुला लिया, भगवान ही आपका सब को वो मिल गए, तो सब कुछ मिल गया, वो ना मिले तो सब मिल के भी कुछ नहीं मिला, ठीक है, आप सब से अमीर हो, क्योंकि आप आज बरंदावन की पावंधरा पर खड़ी हो, कहने वाले तो कहके वहीं रह गए, आप तो देखो भगवान ने कृपा की, तब तो बरंदा बनाए हो, फिर भी आप कह रहे हैं कि भगवान ने हमें कुछ नहीं दिया, कृपानी की, नीन में ही बोलती हूं कहने अपने द्वार पे बुला लो, आज साय का नहीं है, इसलिए भगवान से शिकायत नहीं, अउनली धन्यवाद, ईश्वर का धन्यवाद, ठीक है, राधी राधी गुरू जी, हाँ बेटा, राधी राधी राधी, पीछे ले जाओ माईक, खड़े बेटा, यहां करपाठक जी, खड़े हो जाओ बेटा, यह काली सर्ट वाली बेटा, राधी राधी जी, मेरा सवाल है क्या महीला इस तरी कथा व्यास गद्धी पे क्यों नहीं बैठ सकती है? सब की मर्यादा हैं कौन कहां बैठेगा कौन कहां नहीं बैठेगा आप ग्यान तो सब को दे सकते हैं उपदेश करता हो सकते हैं ब्यास गद्धी में एक मर्यादा है कि अब ब्यास गद्धी में महिला बैठी है उसी समय उसको time चालू हो जाए period अशुद्धियां तो क्या वो एक ठीक है व्यासगद्धी की मर्यादा है ये क्या सास्त्रों में नहीं आया सास्त्रों में तो ये है विरक्तो वैश्नवो विप्रो वेद सास्त्र विशुद्धिक्रत क्या माता नुस्वया कम विद्वान थी क्या वो भागवजी करने लग गई आप प्रवचन कर सकते हैं आप ज्यान उपदेशक बन सकते हैं, रास्ता बता सकते हैं, समाज की सेवा, पर एक व्यास पीट की मर्यादा है, उसको हमें ही बना के रखना है, भाई कहा पुरुष बैठेगा, कहा इस्तरी बैठेगी, समाज ने नियुक्त कर रखा है, साधी विवाहे में भी इस्तरी का स् बाथेगी, पुरुष इस्तरी के स्तरफ एक मर्यादा है, अब आप कहने, जी वहें क्यों बैठेगी, मर्यादा है बेटा, जो मर्यादा हैं, उन्हें पालन करना चाहिए, तो महिला ब्यास गुरु मंत्री भी नहीं दे सकती हैं, गुरु जो है, ज्यान बेटा सब से लिया कोई बात है जो आपने किया लिया ठीक है आप जाब करते रहे हैं जो नियम है वो हम बता रहे हैं बाकी आपने जो किया 2017 से मैं आप से जुड़ा हूँ तो मेरा मन और भक्ती सब आपकी कता से यह भगवान की चरणों में बहुत जादा बड़ी है तो मैं आप से क्या मंत्र ले सकता हूँ आपने ले रखा है तो जरूरत नहीं है वाकी आपकी जो सरद्धा है वो कीजिए खुश रही है सास्त्रों में तो जो है वो हमने आप से कह दिया अब आपको निरने लेना क्या करना है आप से गुरुमंत्र ले सकते हैं बिलकुल ले सकते हैं आपकी एक्छा है तो ले सकते हैं खुश रही है